नमस्कार, real life recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कच्चे आम का मुरब्बा। ये मुरब्बा हम गुड़ वाला बनाएंगे। ये बच्चे और बड़े सभी को पसंद आते हैं और आसानी से ये बनकर तैयार भी हो जाता है। तो चलिए बनाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करें। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है चार बड़े साइज़ का कच्चा आम। इसका मैंने छिलका उतार कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 200 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। मेरे पास काला वाला गुड़ है, आप चाहें तो सफ़ेद वाला गुड़ या चीनी भी ले सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई जब गर्म हो जाए तब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तब हम उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे साबुत मेथी दाना और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे साबुत सौंफ। आप इसे कूट कर भी ले सकते हैं। जब मसाले चटक जाए तब हम उसमें कटे हुए आम को डालकर इसे फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम अभी मीडियम पर रखेंगे। आम को हम मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक इसी तरह फ्राई करेंगे, जिससे कि इसका जो पानी है वो ख़त्म हो जाए। दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लगभग दो से तीन चुटकी। मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। कच्चे आम का मुरब्बा बहुत ही टेस्टी होता है। इसे आप दस से पंद्रह दिनों तक फ्रिज में रखकर खा सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। नमक डालने से आम जल्दी से पक जाएंगे। अब हम इसे एक मिनट तक और फ्राई करेंगे। एक मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। गुड़ को हम आम के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम पर ही रखेंगे। अगर आप गैस का फ्लेम हाई करते हैं तो फिर गुड़ जलने लगेंगे, इससे इसका टेस्ट ख़राब हो सकता है। गुड़ डालने के बाद हम इसे दो मिनट तक और पकाएंगे। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मुरब्बा हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये अच्छी तरह से पक चुका है। अभी हम इसे एक से दो मिनट और पकाएंगे, क्योंकि गुड़ अभी बहुत पतला है। इसे थोड़ा गाढ़ा होने तक हम इसे पकाएंगे और ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा, तो इसे उसी हिसाब से हमें पकाना है। गुड़ हमारा गाढ़ा हो चुका है। मुरब्बा अच्छी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो अब हमें इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, ये बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए सर्व करते हैं। तो लीजिए, तैयार हो गया कच्चे आम का मुरब्बा, खट्टी मीठी और चटपटी। अभी आम का सीज़न है और कच्चा आम आपको बहुत ही आसानी से भी मिल जाएगा, तो एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखें। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको समय समय पर मिलता रहे।